नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे एनसीएल की वैकेंसी के बारे में। किसके बारे में चर्चा करेंगे? नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड की वैकेंसी के बारे में चर्चा करेंगे। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें तो इसकी वैकेंसी आई है कुल बारह सौ पचानवे पदों पर। कितने पदों पर आई है? बारह सौ पचानवे पदों पर आई है। और आपको बता दूं कि यह वैकेंसी अप्रेंटिसशिप की है। किसकी है? अप्रेंटिसशिप की है, जिसमें आपको एक साल की ट्रेनिंग होगी आपकी और आपको एक साल का एनएसी सर्टिफिकेट मिलेगा, अर्थात एनएसी मतलब नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट दिया जाएगा एक साल का। तो इस प्रकार से यह अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है। तो सबसे पहले इसके बारे में चर्चा करें तो इसके लिए कौन एलिजिबल है। तो दोस्तों इसके लिए जो आईटीआई एग्जाम फ्रॉम यूपी और एमपी बेस इंस्टीट्यूट ओनली, अर्थात जो कैंडिडेट यूपी और एमपी अर्थात उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश के किसी इंस्टीट्यूट से आईटीआई किया है वही स्टूडेंट इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है। बाकी कोई स्टूडेंट इसके लिए एलिजिबल नहीं है, अर्थात अदर स्टेट वाले इसके लिए कोई भी एलिजिबल नहीं है। जो स्टूडेंट उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश के किसी भी इंस्टीट्यूट से अगर आईटीआई किया है तो वो इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है, वही इस वैकेंसी में फॉर्म अप्लाई कर सकता है। तो चलिए इसके बारे में डिस्कस करेंगे एक एक करके, सारी क्या एलिजिबिलिटी है, क्या क्या इसके क्वालिफिकेशन है, सभी के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलते हैं सबसे पहले। तो दोस्तों यहाँ वैकेंसी के बारे में चर्चा करें तो वेल्डर की जो कितनी पोस्ट है उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो वेल्डर की जनरल की कुल छियालीस सीट है, जबकि ओबीसी की तेरह सीट है, एससी की बारह सीट है व एसटी की सत्रह सीट है। इस प्रकार से वेल्डर की कुल अट्ठासी पोस्ट है। कितनी पोस्ट है? अट्ठासी पोस्ट है। तो आपको पहले ही बता चुका हूं कि इसका एक साल का आपका ट्रेनिंग होगी। कितनी साल की? एक साल की ट्रेनिंग होगी, वह आपको इसका एनएसी सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। तो चलिए आगे बात करते हैं। इसके बाद में दे रखा है फिटर का। तो फिटर की कुल छह सौ पिचासी पोस्ट है। कितनी है? छह सौ पिचासी पोस्ट है, जिसमें तीन सौ उनचास पोस्ट जनरल की है, एक सौ दो पोस्ट ओबीसी की है, सत्तानवे पोस्ट एससी की है, वही एक सौ सैंतीस पोस्ट एसटी की है। तो इस प्रकार से कुल फिटर की छह सौ पिचासी पोस्टें हैं। उसके बाद में बात करें इलेक्ट्रिशियन की, तो दोस्तों इलेक्ट्रिशियन की कुल चार सौ तीस सीटें हैं। कितनी सीटें हैं? चार सौ तीस, जिसमें जनरल की दो सौ उन्नीस है, ओबीसी की चौंसठ है, एससी की इकसठ है, व एसटी की छियासी है। इस प्रकार से कुल इलेक्ट्रिशियन की चार सौ तीस पोस्टें दी गई हैं। उसके बाद में बात करें मोटर मैकेनिक की, तो दोस्तों मोटर मैकेनिक की कुल बानवे सीटें हैं। कितनी सीटें हैं? बानवे सीट, जिसमें से जनरल की अड़तालीस सीट है, ओबीसी की तेरह सीट है, एससी की तेरह सीट है व एसटी की अठारह सीट है। इस प्रकार से कुल बारह सौ पचानवे पदों पर यह वैकेंसी है। कितने पदों पर है? बारह सौ पचानवे पदों पर है, जिसमें से जनरल में छः सौ अड़तीस, ओबीसी में एक सौ निन्यानवे, एससी में एक सौ इक्यासी व एसटी में दो सौ सतहत्तर। इस प्रकार से कुल बारह सौ पचानवे सीटों पर यह वैकेंसी है, बारह सौ पचानवे पदों पर। तो इस प्रकार से इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। अब इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं, अर्थात चलिए इसकी एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ वेल्डर की दे रखा है आठवीं pass plus ITI pass in welder trade from NCVT या एससीवीटी रिकॉग्नाइज्ड यूपी और एमपी बेस्ड इंस्टीट्यूट ओनली। अर्थात आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जो कैंडिडेट उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश के इंस्टीट्यूट से आईटीआई किया है उसी के लिए एलिजिबल है यह वैकेंसी। अब बात करते हैं इलेक्ट्रीशियन की, तो इलेक्ट्रीशियन के लिए 10th plus ITI पास होना ज़रूरी है, जो कि एससीवीटी या एनसीवीटी से होना चाहिए और केवल एमपी या उत्तर प्रदेश के इंस्टीट्यूट से होना चाहिए। उसके बाद में बात करें फिटर की, तो फिटर के लिए 10th plus ITI है। बात करें मोटर मैकेनिक की, तो दोस्तों मोटर मैकेनिक के लिए 10th plus ITI pass trade से होना चाहिए। और दोस्तों यह सभी ट्रेड के लिए एक मुख्य बात है कि अगर आप किसी भी ट्रेड से हो, चाहे आप वेल्डर से हो, इलेक्ट्रिशियन से हो या फिटर से हो या मोटर मैकेनिक से हो, तो किसी से भी और और जनरल से बिलोंग करते हो तो आपके 50% मार्क होने चाहिए, आपके 50% अंक होने चाहिए आपके ट्रेड में, चाहे आप किसी भी ट्रेड से हो। और अगर आप S T, S C, O B C से हो तो आपके 45% अंक होने चाहिए आपके ट्रेड में। तो यह मुख्य इंपॉर्टेंट बात है। चलिए आगे बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ दे रखा है कट ऑफ डेट, तो कट ऑफ कब, कट ऑफ डेट कब आएगी? तो इसकी कट ऑफ बीस बारह दो हज़ार इक्कीस को आ जाएगी। इसकी कट ऑफ डेट कब आएगी? बीस बारह दो हज़ार इक्कीस को। चलिए आगे बात करते हैं एज के बारे में। तो दोस्तों एज दे रखी है मिनिमम सोलह वर्ष और मैक्सिमम चौबीस वर्ष बीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक, अर्थात बीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक इसकी मिनिमम सोलह वर्ष और मैक्सिमम चौबीस वर्ष दिया गया है। और इसमें रिलैक्सेशन भी दिया गया है, जो कि एस टी एस सी के लिए पाँच वर्ष का दे रखा है और ओबीसी के लिए तीन वर्ष का रिलैक्सेशन दिया गया है। तो इस प्रकार से रिलैक्सेशन भी दिया गया है, उम्र में छूट भी दी गई है। चलिए आगे बात करते हैं। तो दोस्तों आपको अप्लाई कहाँ पर करना है, तो जो अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल साइट है उस पर जाकर आप इसको ऑनलाइन भी ऑनलाइन कर सकते हो होगा। आगे बात करते हैं तो दोस्तों इसका सिलेक्शन प्रोसेस भी दे रखा है, तो इसकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी। आपको बता देता हूँ कि इसकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी, आपको केवल इसकी मेरिट के आधार पर ही इसकी इसमें सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन किसके आधार पर होगा? आपके जो अंक तालिका है उसके आधार पर ही इसका मेरिट छटेगा।
दोस्तों इसके ऑनलाइन फॉर्म के बारे में बात करें तो इसका ऑनलाइन जो एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होगा वो होगा 6 दिसंबर 2021 से स्टार्ट। कब से होगा? 6 दिसंबर 2021 से स्टार्ट होगा, जबकि लास्ट डेट के बारे में बात करें तो 20 दिसंबर 2021 तक इसके फॉर्म अप्लाई कर कर सकते हैं। कब तक कर सकते हैं? 20 दिसंबर 2021 तक इसके फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। और दोस्तों यहाँ दे रखा है डॉक्यूमेंट्स स्क्रूटनी व वेरिफिकेशन के समय जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनी है उसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अनिवार्य हैं। तो यहाँ दे रखा है marksheet, certificate of class tenth या एट्थ, तो आपके पास जो भी आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन है उसकी जो आपने जो भी अप्लाई किया है वो सर्टिफिकेट लगेगा टेंथ का या एट्थ का। उसके बाद में आईटीआई की मार्कशीट दे रखी है। उसके बाद में आपको कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आप पीडब्ल्यूडी से हो तो उसका सर्टिफिकेट इस प्रकार से। और आपको चार आइडेंटिकल पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी लेकर जाना है जो अपलोड किया है उसी प्रकार का। साथ ही Aadhaar card, PAN card, bank passbook, इस प्रकार से आपको ये डॉक्यूमेंट्स चाहिएंगे जो कि अब जब आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। Thank you.